नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं prime TV. तो चलिए नजर डालते हैं देश और दुनिया की सौ बड़ी खबरों पर। भारत की बड़ी उपलब्धि, एयरफोर्स और नेवी ने किया ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण, सेकंड में टारगेट ध्वस्त। कोरो, कोरोना के बढ़ते मामलों पर स्वास्थ्य सचिव ने पांच राज्यों को पत्र लिखा, सावधानी बरतने के दिए निर्देश। केरल High Court का ईसाई युवती और मुस्लिम युवक की शादी में दखल से इनकार। सेना की साइबर सुरक्षा में लगी सेंध, कुछ अधिकारियों के शामिल होने की आशंका, उच्च स्तरीय जांच के आदेश। केंद्र को कोरोना के आंकड़े देर से भेजने के आरोपों को केरल ने किया खारिज, कहा नियमित रूप से भेजा जाता है कोविड का डेटा। फर्टिलाइजर की नहीं है कोई कमी, जल्द होगी सब्सिडी की घोषणा, वैश्विक महंगाई के बावजूद किसानों पर बोझ नहीं पड़ने देगी सरकार। जहांगीरपुरी में एम सी डी की बुलडोजर कार्रवाई पर सुप्रीम कोर्ट की रोक, यथास्थिति बनाए रखने का आदेश। जहांगीरपुरी में चला बुलडोजर, दिल्ली पुलिस का पूरे इलाके में फ्लैग मार्च, बी जे पी पर भड़के ओवैसी। जहांगीरपुरी हिंसा और तनाव के बीच अब बुलडोजर की बारी, लोग समेट रहे सामान। जहांगीरपुरी हिंसा में बड़ा खुलासा, सी सी टी वी और वीडियो से तीन सौ उपद्रवियों की हुई पहचान, तीन सौ फोन नंबर से खुलेगा पूरा सच। पहाड़ से मैदान तक रिकॉर्ड तोड़ गर्मी, दिल्ली सहित कई राज्यों में तेज अंधड़ के साथ बारिश के साथ। राष्ट्रपति कोविंद ने दी दिल्ली नगर निगम संशोधन विधेयक को मंजूरी, एकीकरण से निगम निगमों को होगा करीब एक सौ पचास करोड़ का फायदा।
यू जी सी ने विदेशी विश्वविद्यालयों के साथ साझा कोर्स शुरू करने को दी मंजूरी, देश में ही मिलेगा अंतर्राष्ट्रीय यूनिवर्सिटी की डिग्री। दिल्ली हिंसा में साजिश को अंजाम देने के लिए कई दिनों से की जा रही थी तैयारी, पूर्व नियोजित हो गया के कई सबूत क्राइम ब्रांच को मिले। डब्ल्यू एच ओ प्रमुख से मिले केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री, आयुर्वेद को बढ़ावा देने पर की चर्चा। आगरा में कानून व्यवस्था को लेकर प्रशासन अलर्ट, डी एम ने किया शहर में पैदल मार्च। अलीगढ़ में नहीं थम रहा लाउडस्पीकर विवाद पर सियासी उबाल, भाजपा विधायक ने अधिकारियों को दिया निर्देश, मस्जिदों पर लगे लाउडस्पीकर की मांगी लिस्ट। अयोध्या में राम जन्मभूमि परिसर में बनेंगे कई मंदिर, बाल रूप में बनाई जाएगी रामलला की मूर्ति। बलिया में पत्रकारों की रिहाई के लिए आंदोलन हुआ तेज और पूर्व विधायक सुरेंद्र सिंह समर्थन में आए। गाजियाबाद में ज्वेलर कारोबारी से लूट की हत्या के बाद का खुलासा, मुठभेड़ में तीन बदमाश हुए गिरफ्तार। लखीमपुर खीरी में आजादी का पचहत्तरवां अमृत महोत्सव, स्वास्थ्य मेले का हुआ आयोजन। बदायूं में फर्जीवाड़ा का मामला, पुलिस ने दो अभियुक्तों को किया गिरफ्तार। बरेली में सौरभ राणा की मौत के मामले में नया मोड़, क्रॉस फायरिंग में नहीं गई थी जवान की जान। गाजीपुर में एस पी रामबदन सिंह ने किया पैदल मार्च, कई लोगों के काटे गए चालान। रायबरेली में फिर बढ़ने लगे कोरोना के मामले, अलर्ट मोड में आया रायबरेली जिला प्रशासन।
सीतापुर में पत्रकारों से हुई एक बार फिर अभद्रता, पत्रकारों पर भड़के बी एस ए अजीत कुमार। सीतापुर में अज्ञात युवक का शव मिला, पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुट गई। गाजियाबाद में कुमार विश्वास के घर पहुंची पंजाब पुलिस, नाराज कवि ने दी सी एम भगवंत मान को चेतावनी। उत्तर प्रदेश में खुलेंगे दस और राजकीय संप्रेक्षण गृह, रखे जा सकेंगे सात सौ किशोर, सरकार ने तय की दो साल की समय सीमा। यूपी में निराश्रित पशुओं को मिलेगा संरक्षण, तेज हुई ईयर टैगिंग, अब बारकोड स्कैन से मिलेगी पूरी जानकारी। डिप्टी सी एम ब्रिजेश पाठक ने डी जी फायर को दिए निर्देश, जल्द सुलझाए लखनऊ के गुरुद्वारा जमीन का विवाद। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव से नाराज हुए पूर्व विधायक इरशाद खान, तस्वीर को उतारकर जमीन पर रखा। गोरखपुर नगर निगम में चुनावी साल में पार्षद को चालीस लाख रुपए की सौगात। यूपी में अगले दो दिन में बदल जाएगा मौसम का मिजाज, तेज हवाओं के साथ भारी बारिश के आसार। जूम ऐप से अफसरों की बागपत डी एम ने जानी लोकेशन, तीन मिले गैर हाजिर, हुई बड़ी कार्रवाई। जहांगीरपुरी में हिंसा के लिए बाहरी लोगों को जिम्मेदार ठहरा रहे स्थानीय लोग। गोरखपुर विश्वविद्यालय की गलती से सैकड़ों विद्यार्थियों की परीक्षा छूटी, परीक्षार्थियों को दोबारा मिलेगा मौका। शहरवासियों का मेट्रो में सफर का पूरा होगा सपना, सी एम की घोषणा के बाद उम्मीदों को लगे पंख।
बागपत के सांसद ने पैसेंजर ट्रेन में लगाया जनता दरबार, मिली समस्याएं अपार। लखनऊ को चमकाने के लिए पाँच सौ करोड़ रुपए खर्च करेगा लखनऊ विकास प्राधिकरण, एल डी ए का नया प्लान। यू पी के हर विधानसभा क्षेत्र में अब बनेगा सौ बेड का अस्पताल, हेल्थ सेक्टर के प्रेजेंटेशन में सी एम योगी ने तय किया लक्ष्य। यू पी में जलजनित बीमारियों के खिलाफ चलेगा मिशन जीरो, स्वास्थ्य व्यवस्था में सुधार के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दिए निर्देश। यू पी में स्वास्थ्य व्यवस्थाओं की नब्ज टटोल रहे डिप्टी सी एम ब्रिजेश पाठक, बोले उपलब्ध संसाधन में ही बेहतर चिकित्सा सुविधाएं। यू पी के गांवों में खेल को बढ़ावा देने के लिए बनेंगे पांच हजार मैदान, प्रतिभाएं निखारने के साथ श्रमिकों को निरंतर मिलेगा रोजगार। महिला होमगार्ड्स को अब ए टी ए कमांडो की तर्ज पर ट्रेनिंग, बन रहा नब्बे दिन का विशेष प्रशिक्षण कार्यक्रम। उत्तराखंड में गर्मी की वजह से पिघलने लगे हिमखंड, हेमकुंड साहिब यात्रा मार्ग के पास बहती दिखी बर्फ की नदी। चारधाम में गैर हिंदुओं का प्रवेश वर्जित करने की मांग पर सी एम धामी का जवाब, कहा प्रदेश भर में चलेगा सत्यापन अभियान। देहरादून में एक सौ तीन रुपए तिहत्तर पैसे लीटर मिल रहा पेट्रोल, बुधवार को लगातार चौदहवें दिन नहीं बढ़े दाम। अप्रैल में चढ़े पाले ने तोड़ा तेरह साल का रिकॉर्ड, मिल रही है गर्मी से राहत। मुख्यमंत्री के लिए सीट छोड़ने की घोषणा करने वाले विधायक ने दिया इस्तीफा, तय हुआ कि अब इस सीट से चुनाव लड़ेंगे धामी। उत्तराखंड में तराई से लेकर पहाड़ तक फैल गए रोहिंग्या, सुरक्षा के साथ संप्रभुता के लिए भी बने चुनौती।
मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने नौकरशाही में किया बड़ा फेरबदल, बाईस के बदले दायित्व। हरीश धामी पर कार्रवाई को लेकर पार्टी में छिड़ सकती है रार, नाराज विधायकों में मेल मिलाप हुआ शुरू। मुख्यमंत्री धामी ने आपदा प्रबंधन विभाग के अधिकारियों को दिया निर्देश, कहा मानसून से पहले पूरी तैयारी सुनिश्चित करें। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत बोले, देश में किसी को भी सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ने की इजाजत नहीं। एक कुख्यात गैंगस्टर जिसने सात चक्के फिल्म की तर्ज पर किया अपराध, ब्लैकमेलिंग के लिए महिला साथियों की लेता था मदद। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना निर्माण कार्य ने पकड़ी रफ्तार, छब्बीस दिन में एक दशमलव दो बारह किलोमीटर सुरंग तैयार, मुख्यमंत्री ने दी बधाई। विश्व प्रसिद्ध फूलों की घाटी में खिलते हैं पाँच सौ से अधिक फूल, पंद्रह दिन में बदल जाता है घाटी का रंग, एक जून से खुलेगी ये घाटी। सहायक अध्यापक की नियुक्ति में एस सी एस टी और दिव्यांग अभ्यर्थियों को पांच प्रतिशत की मिली छूट। नौकरशाहों की सरपरस्ती में पनपा कुख्यात गैंगस्टर यशपाल, फिल्मी अंदाज में प्रभावशाली व्यक्तियों को बनाता था अपना शिकार। चीनी हैकर्स को लेकर रिपोर्ट में चौंकाने वाला खुलासा, पीपुल्स लिबरेशन आर्मी से जुड़ा है पावर ग्रिड को बाधित करने वाला हैकिंग ग्रुप। पाकिस्तान की विदेश राज्य मंत्री बनकर फिर सुर्खियों में आई हिना रब्बानी खार, बिलावल के साथ जुड़ा था नाम। पी टी आई नेता सरदार तनवीर इलियास चुने गए पी ओ के के चौदहवें नए प्रधानमंत्री, विपक्ष ने किया था चुनाव का बहिष्कार। देश में नफरत फैलाकर हिंसा को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे इमरान खान झूठ को सच बताने पर तुले।
सरदार तनवीर बने गुलाम कश्मीर के नए पी एम, भारत ने जताई कड़ी आपत्ति। संयुक्त राष्ट्र में भारत ने यूक्रेन से सैन्य संघर्ष समाप्त करने की मांग को दोहराया, मानवीय सहायता आपूर्ति के लिए जताई प्रतिबद्धता। यूक्रेन को मदद देना जारी रखेगा अमेरिका, व्हाइट हाउस ने कहा कीव को मिले अधिक फाइटर प्लेन। आर्थिक वृद्धि दर में भारत पड़ेगा अमेरिका और चीन दोनों पर भारी, I am F ने आठ दशमलव दो फीसद का लगाया अनुमान। बाइडन ने ट्रंप के फैसले को पलटा, पर्यावरण संबंधी कानून बहाल, परियोजनाओं को मंजूरी से पहले पर्यावरण संबंधी प्रभावों का करना होगा आकलन। श्रीलंका में एक प्रदर्शनकारी की पुलिस की गोली से मौत, राष्ट्रपति कार्यालय के बाहर हुआ जमकर हंगामा। रिलायंस का होगा अबू जानी संदीप खोसला फैशन हाउस, इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी का हुआ सौदा। विस्तारा दे रही है दो हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में एयर टिकट, कंपनी लाई summer time sale. I M F का अनुमान, सुस्ती के बावजूद चीन से दोगुनी रहेगी भारत की ग्रोथ रेट, वैश्विक ग्रोथ रेट का अनुमान घटाया। आर बी आई ने गैर बैंकिंग कर्जदाताओं के लिए कड़े नियम किए, नियामक बदलाव का किया ऐलान। ट्विटर को खरीदने में निजी इक्विटी फर्मों ने दिखाई रुचि, एलन मस्क के प्रस्ताव को मिल सकती है बड़ी चुनौती। ब्रिटेन और ई यू के साथ कारोबारी समझौते की बातचीत बढ़ेगी और आगे, ब्रिटिश पी एम के साथ यूरोपीय आयोग की प्रेसिडेंट आ रही है भारत। केंद्र सरकार ने हेल्थ केयर वर्कर्स की इंश्योरेंस स्कीम को एक सौ अस्सी दिनों के लिए बढ़ाया।
S B I Axis bank के बाद बैंक से लोन लेना हुआ महंगा। Marginal cost of lending rate में बढ़ोतरी के बाद अब कोटक महिंद्रा बैंक से पर्सनल लोन लेना हो जाएगा महंगा। शेयर बाजार में कोहराम, सेंसेक्स में बारह सौ से ज्यादा अंकों की गिरावट। शाह ने बिजली की स्थिति पर बिजली, कोयला, रेलवे मंत्रियों से मुलाकात की। के जी एफ स्टार संजय दत्त और रवीना टंडन ने स्टेडियम पहुंचकर किया बैंगलोर की टीम का समर्थन। इंडियन प्रीमियर लीग के इस सीजन का सबसे बड़ा फिनिशर रहे दिनेश कार्तिक, आंकड़े भी देते हैं इसकी गवाही। डिविलियर्स ने कहा, मुझे लगा था दिनेश कार्तिक का करियर अब खत्म हो रहा है, पिछली बार कमेंट्री करते देखा था। दिल्ली के खिलाफ हो सकती है कप्तान की वापसी, पंजाब की प्लेइंग इलेवन। दिल्ली कैंप में पांच लोगों के कोरोना पॉजिटिव होने के बाद बदला गया दिल्ली और पंजाब के बीच मैच का वेन्यू। के एल राहुल ने माना बैंगलोर के खिलाफ हुई बड़ी चूक, बताई हार की वजह। विराट कोहली I P L में चौथी बार हुए गोल्डन डक पर आउट, इस बार चमीरा ने किया उनका शिकार। लखनऊ को हराकर बैंगलोर पहुंची दूसरे स्थान पर, गुजरात टॉप पर कायम। बैंगलोर की पांचवी जीत, लखनऊ की टीम को अठारह रन से हराया, हेजलवुड ने लिए कुल चार विकेट। I P L दो हज़ार बाईस में बटलर का दूसरा शतक, विराट कोहली के नाम है एक सीजन में सबसे ज्यादा सेंचुरी का रिकॉर्ड।
जल्द के एल राहुल से शादी करने वाली है सुनील शेट्टी की बेटियां आतिया, दक्षिण रीति रिवाज से लेंगी सात फेरे। बबीता को पति से अलग होने के बाद करना पड़ा था काफी संघर्ष, अपने अलग स्टाइल के लिए भी जानी जाती थी बबीता। अजय देवगन और तब्बू की फिल्म भोला तीस मार्च दो हज़ार तेईस को सिनेमाघरों में होगी रिलीज, कैथी का है रीमेक। अर्जुन कपूर और Bhumi Pednekar starrer film the lady killer की शूटिंग हुई शुरू, हिमाचल की वादियों में करेंगे रोमांस। रणवीर सिंह ने पापा बनने को लेकर कही बात, जयेश भाई जोरदार के ट्रेलर लॉन्च पर बताया बेटी चाहिए या बेटा। अमेज़न पर अपनी इंडियन पुलिस फोर्स लेकर आए रोहित शेट्टी, सिद्धार्थ मल्होत्रा का दिखा कॉप अंदाज। आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की शादी के कार्ड में हुई बड़ी गलती, कार्ड पर गलत छपी थी वेडिंग की डिटेल्स। विक्की डोनर के दस साल हुए पूरे, आयुष्मान खुराना ने जाहिर की खुशी। रणवीर सिंह ने किया बड़ा खुलासा, रणवीर की हीरोइन शालिनी पांडे घर से भागकर फिल्मों में काम करने पहुंची थी मुंबई। शाहरुख खान के साथ काम करने के लिए तापसी पन्नू को करना पड़ा दस साल का संघर्ष, एक्ट्रेस ने कहा यहां तक पहुंचना बहुत मुश्किल है। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस।